नमस्कार, Darsh News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। जेएमएम के कार्यकारी अध्यक्ष hemant soren ने चौथी बार झारखंड की कमान संभाल ली है। झारखंड की राजधानी रांची के मोरहाबादी मैदान में आयोजित भव्य शपथ ग्रहण समारोह में hemant soren ने झारखंड के चौदहवें मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। झारखंड के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने hemant soren को मुख्यमंत्री के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। वहीं शपथ लेने से पहले hemant soren ने झारखंड वासियों को जोहार कहा और उस दिन को ऐतिहासिक बताया। उन्होंने राजनीतिक तौर पर उस दिन को खास बताया और कहा कि हमारी एकता ही हमारा सबसे बड़ा हथियार है। उस शपथ ग्रहण समारोह में इंडिया ब्लॉक के तमाम दिग्गज चेहरों ने शिरकत की और hemant soren को चौथी बार सीएम बनने पर बधाई दी है। ऐसे में अगर हम बात करें नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav की, तो वे भी शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए थे। हालांकि उन्होंने hemant soren को सोशल मीडिया के जरिए एक अलग ही अंदाज में बधाई दी। दरअसल Tejashwi Yadav ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए एक पोस्ट को साझा किया। इस पोस्ट के जरिए उन्होंने कई सारी तस्वीरों को शेयर की। उन तस्वीरों को आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसमें Tejashwi Yadav hemant soren और कल्पना सोरेन को बधाई दे रहे हैं, साथ ही उपहार भी दिए जा रहे हैं। वहीं इन तस्वीरों को शेयर करते हुए Tejashwi Yadav ने लिखा कि झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने पर भाई hemant soren जी एवं समस्त झारखंड वासियों को बहुत बहुत बधाई व हार्दिक शुभकामनाएं। भाई hemant soren के कुशल नेतृत्व में मिला झारखंड का प्रचंड बहुमत इंडिया गठबंधन के प्रति जनविश्वास, सामूहिक एकता, सामाजिक एकजुटता, आपसी सौहार्द, सुशासन, अनुभव तथा प्रगतिशील राजनीति का परिचायक है। हमें आशा ही नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि झारखंड की अबुआ सरकार अपनी सकारात्मक विकासोन्मुखी नीतियों की बदौलत वंचितों, उपेक्षितों, उत्पीड़ितों, गरीबों, किसानों, छात्रों, युवाओं, महिलाओं और कर्मचारियों के साथ-साथ हर वर्ग की सेवा और कल्याण में कोई कमी नहीं छोड़ेगी। आपके नेतृत्व में झारखंड नई ऊंचाइयों तक जाएगा, ऐसी हमारी मंगल कामनाएं हैं। इस तरह से नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने अपने ही अंदाज में CM hemant soren को बधाई दी। hemant soren के शपथ ग्रहण समारोह में झारखंड के पूर्व सीएम शिबू सोरेन, रूपी सोरेन, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल, भगवंत मान, लोकसभा में नेता विपक्ष राहुल गांधी, यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav, पूर्णिया सांसद पप्पू यादव समेत तमाम दिग्गजों ने CM hemant soren के शपथ ग्रहण समारोह में शिरकत की। इधर झारखंड में नई सरकार के शपथ ग्रहण के बाद मुख्यमंत्री hemant soren की सरकार ने कुछ अहम फैसले लिए, जिसके तहत राज्य सरकारी मैया सम्मान योजना के तहत महिलाओं को मिल रही धनराशि में बढ़ोतरी की गई है, जिसके तहत अब महिलाओं को 2500 रुपए मिलेंगे। ये राशि दिसंबर महीने से लाभार्थी महिलाओं को दिए जाएंगे। वहीं सरकार के अन्य फैसलों में 9 से 12 दिसंबर तक विधानसभा सत्र का आयोजन किया जाएगा, जिसमें संभवतः सरकार की तरफ से विधानसभा में विश्वास मत हासिल किया जाएगा। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।